विए तो बहुत आसान को इसमें क्या दिया है आपको A set दिया है जिसके elements है A, B, C ठीक है ऐसे आपको B set दिया है जिसके elements B,C, D ऐसे आपको C set दिया है जिसके elements है A ,B ,D और E पिर आपको अनसे क्या पूशित है कि आप सबसे पहले A intersection B Union C निकले तो इसके लिए काम करणे है सबसे बहुत है आपन B Union C निकाल दें B Union C का क्या मतलब है B Union C का मतलब है कि जो दोनों में हो सारे elements लिख दो और जो दोनों में हो उसको तो रहे एक बार लिखना है तो A है A है C में B दोनों में है तो अपने सबसको एक बार लिखेंगे D दोनों में इसको अपन एक ही बार लिखेंगे, C भी है और E भी है, चीक है, तो यह हो गया B union C, अब अपनको A के साथ B union C का intersection करना है, B और A union C में common क्या कहा है, देखो, common है A, B और C, तो हमारा इसका answer हो जाएगा, A, B और C, जो कि अपना option A, simple है, यह वाला question हो गया,